आप सभी का हर्दिक स्वागत है आज मैं ये concept लेकर आई हूँ कि ट्विन फ्लेम जर्नी में बहुत से myths होते हैं बहुत से personal readings लेती हूँ मैं counseling लेती हूँ तो उसमें ऐसे ऐसे शब्द सुनने को मिलते हैं कि twin flame journey से related के मैं सोच में पढ़ जाती होगी इस तरह के भी शब्द है क्या ठीक है कि matrix twin flame है spiritual twin flame है false twin flame है ये इस तरह से नाम दिये जाते हैं लेकिन visible twin flame ये मैंने नहीं सुना और visible twin flame होता क्या है नहीं पता जिन्हे जो लोग बोल रहे हैं आप उनसे जाके पूछिए फैले ठीक है मुझे नहीं मालूम और इस तरह की कोई बात नहीं होती है कि visible and invisible कोई mr india नहीं है divine masculine की invisible हो जाएंगे actually किसी ने किसी कारण वश कहा जाता होगा उन्हें भी इस चीज़ को आपको समझना होगा वैसे अगर बात की जाए कि twin flame journey में myths बहुत है वो ये है कि ये एक बहुत ही romantic journey है नहीं ऐसा नहीं है लेकिन आप लोग ये कहते हैं कि मैम आप भी तो बताती है कि ऐसी physical sensation ये वो है ना और dreams आना तो वो क्या है वो है वो bubble phase है लेकिन वो bubble phase बहुत चोटा सा होता है और बहुत कम टाइम के लिए होता है कुछ हफतों के लिए किसी का कुछ महीनों के लिए किसी का दो तीन साल चल जाए तो समझ लीजिए you are lucky और इतना अगर ये आपका 20 साल से 10 साल से 15 साल से आप उस relationship में है तो आप ये समझेंगे कि ये romantic journey चलती रहेगी bubble phase चलता रहेगा 15-20 साल तो ऐ इसा नहीं होता इस journey में क्योंकि twin flame journey romantic journey नहीं है कोई sexual journey नहीं है इसलिए बार-बार कहते हूं कि reunion के पीछे मत भागे कि reunion चाहिए reunion चाहिए अच्छा एक मित ये भी है कि हम अपने reunion को short कर सकते हैं ऐसा नहीं है short नहीं कर सकते हैं जब जो होना है वो तभी होना है एक divine time पर ही होना है तो short करने के लिए कई लोग तांत्रिक इन लोगों का सवाल सहारा लेने लगते हैं तां पास ले आओ, तो ऐसा होना बहुत मुश्किल हो जाता है, हो जाएगा, आप कहेंगे कि नहीं नहीं हमने कराया था और वो हो गया, वो मेरे पास आ गया, लेकिन क्या गारंटी है कि वो 100% आपके ही बन कर आ जाएं, पिल्कुल पॉजिटिव ही हो कर आ जाएं, और पहली बात तो यही है कि यह चीज गलत, मैं भी एक divine feminine energy में हूँ, balance state में हूँ, reunited हूँ, अपने ही twin flame से, और मेरा twin flame जो नए है उन्हें बता देती हूँ, वो मेरे husband ही है, तो काफी सालों का gap रहा, तो इसके बाद काफी सालों में separation भी हुआ, एक ही बार separation नहीं हुआ, कई बार separation हुआ, देन समझ में आने लगी कि चिडिया चुचु कर रही है, जी हाँ, तो फिर काफी सालों बाद ही reunite होना हो पाया, क्योंकि मैं खुद को समझ भाई, अभी तक divine masculine पर ही blame कर रही थी, क्योंकि वो मुझ पर blame कर रहे थे, तो देखिए, जब तक आप एक दूसरे को blame करते रहें बात वहीं रह जाएगी, जैसे कि आप ट्रेड मिल पर दोड़ रहें, दोड़ रहें, दोड़ रहें, दोड़ रहें, एक्जास्ट हो रहें, लेकिन कहीं पहुंच नहीं रहे हैं, यह वाली बात है, और concept बताओं, जो कि myths हैं, वो यही है कि male, female के अलावा same gender में भी हो सकते हैं, same gender के भी twin flames हो सकते हैं, ठीक है, यह कोई गलत बात नहीं है, बस twin flame journey जो है न, soul connection है, इस चीज़ को अगर आप वाकई soul rise समझ जाएंगे न, तो फिर आप bodily connect होने के लिए भागेंगे नहीं, शादी करने के पीछे पढ़ेंगे नहीं, कि नहीं नहीं, इसी से ही करनी है, अब उसका घर तोड़कर आप सुकी रहेंगे, क्या ऐसा हो सकता है, यह आप अपने आप से पूछिए, मैं गलत लग रही होंगी इस समय में, लग सकती हूँ, आप मुझे गलत भी बोल सकते हैं, ठीक है, लेकिन आप सोचके देखिए, अगर आप वा कहिए कि divine soul है, then what is the purpose of divine soul, divine soul का यही purpose है कि आप अपने soul purpose पर लगें, असल में इस life का आपका soul purpose है क्या, इस चीज़ को समझना आपके लिए जरूरी है, कई लोग यह कहते हैं कि क्या फाइदा फिर, आप जितना clarity से बता रहे हैं, आईसा कोई नहीं बताता है, लेकिन आपके clarity तो यह कहती है कि to inflame journey को छोड़ दो, अपने काम में लगे रहो, छोड़ो जो होना होगा, यानि कि कभी reunion नहीं होगा, जो मैं clarity से बता रही हूँ, इसका मतलब यह नहीं है कि reunion कभी नहीं होगा, उम्मीदें छोड़ दो, हताश हो जाओ, हार मान जाओ, और किसी और के साथ engaged हो जाओ, नहीं, twin flame journey का मतलब है कि आप अपने आपको समझे, twin flame journey को समझे, divine के प्रती surrendered हो जाएं, और surrender होने का मतलब भी कई लोग बहुत गलत निकालते हैं, कहते हैं हमने तो surrender कर दिया, हो गया, बस अब हम तो soulmate के साथ जा रहे हैं, surrender means give up करना थोड़ी है, हार मान जाना थोड़ी है, surrender means समर पित कर देना, कि है इश्वर जो तू देगा बस हमें, वो सुईकारे है, सुईकारे means क्या, acceptance, accept करना होगा हार एक चीज़ को, कि क्या है आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में on-off की situation चल रही है, या separation है, then accept it, accept करें, वो separation period में ही तो आप सीखते हैं, तो ये है twin flame के myths, कु invisible twin flame कुछ नहीं होता है, ठीक है, invisible twin flame भी कुछ नहीं होता है, और जो है वो true twin flame ही है, ठीक है, true twin flame ही आपकी soul को awaken करने के लिए काफी होता है, actually आप कहते हैं कि twin flame कब awaken होगा, उसको कब हम बताएं, इतनी जल्दी ना करें, आपको पता चल गया है, आपने confirmation करवा लिया है, it's okay आप अपने मन में रखें, अपने आपको growth करें, हर तरह से, mind, body, soul and emotion wise, emotionally अगर आप stable नहीं है, strong नहीं है, तो आप किसी भी field में strong नहीं हो पाएंगे, चाहिए वो आपकी simply job हो, घर है, परिवार है, बच्चे है, office है, colleague है, तो आप stable नहीं हो पाएंगे, इसलिए mentally strong होना divine ने रचा है, और plan किया है कि अब मैं इसको ऐसे गुमाता हूँ, किसको divine feminine को, तो divine feminine को awaken करने के लिए actually, divine masculine इतना ज्यादा trigger करते हैं, यह हमें समझ में नहीं आता, यह समझ आता है, बाद में, जब हम meditative state में पहुंच जाते हैं, और surrendering की stage में पहुंच जाते हैं, और पूर इससे accept करने की, वो multiple relationship में, सभी twin flame, सभी divine masculine, multiple relationship में नहीं जाते हैं, इस तरह से सभी नहीं होते हैं, जिब की divine masculine तो अपना अकेले में रहते हैं, या अपने parents के तरफ ज़ादा जुका होता है, या friends के प्रति ज़्यादा जुका होता है, multiple relationship में बहुत कम होते हैं, पर जिनके ह यह भीटी स्टौर्टिट इनर्जी में होते हैं उनको भी चेंज किया जा सकता है यह अजी में टूरेंग करता है यह आपको पॉज्टीवली सर्फ नहीं कर रहा और आप इन से दूर जाने पर भी आपको कोई तकलीफ नहीं हो रही, आपका दिल तूट नहीं रहा है, यह चीज है, I hope कि मैंने काफी अच्छे से समझा दिया होगा, बहुती clear language में, हिंदी में समझा रही हो, उसके बाउद भी अगर आप यह कहते हैं कि कुछ समझ में नहीं आया, तो आप यह, जो स्क अमसकार